जब हम इमेजेस की बात करते हैं तो हम इमेजेस के टाइप्स की भी बात करते हैं। इमेजेस डिफरेंट टाइप्स के हैं, जिनमें जो पॉपुलर फॉर्मेट हैं वो तीन हैं, जिसमें सबसे पहले जिफ या जीआईएफ, फिर पीएनजी यानी कि पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स, या जेपीईजी जो कि डिज़ाइनिंग में या जो फोटोग्राफी में वो यूज़ होते हैं। ये तीनों इमेजेस अपनी जगह पे अपनी खसूसियात रखते हैं। आपने ये देखना है कि आपके लिए कौन सा इमेज सबसे बेस्ट है। सो, मैं आपको दिखा देता हूं कि फॉर एग्जांपल ये एक इमेज है जिसमें सेम इमेज तीन डिफरेंट क्वालिटीज में है। इन तीनों का साइज भी सेम है, लेकिन सेम साइज होने के बावजूद ये क्वालिटी में डिफरेंट है। सो, सबसे जो अच्छा आपको इमेज लग रहा होगा देखने में वो सबसे नीचे वाला होगा जो कि जेपीजी है, जो कि नॉर्मली हाई ग्राफिक्स के लिए यूज होता है। सो, अगर आप प्रिंटिंग प्रेस के लिए जाएं या अगर आपने फोटोज प्रिंट करानी हो तो जेपीजी सबसे अच्छा फॉर्मेट समझा जाता है, क्योंकि इसमें कलर्स और इसमें जो बाकी क्वालिटी है इमेज की वो सस्टेन रहती है, वो आपको प्रिंट में अच्छी क्वालिटी देती है। लेकिन यहाँ पर लोग एक गलती करते हैं। वो गलती ये करते हैं कि हमें वेबसाइट्स के ऊपर प्रिंट रेडी या प्रिंटेबल साइज नहीं चाहिए। सो प्रिंट के लिए प्रिंटर्स को आपने हैवी साइज देना होता है, यानी कि बड़ा साइज देना होता है। इसलिए जो आप 12 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल जो बड़े बड़े कैमराज आप यूज करते हैं उनकी असल में रिक्वायरमेंट प्रिंटिंग के लिए यूज होती है। अगर आप स्क्रीन की बात करें, स्क्रीन्स आपकी छोटी होती हैं, वो हाई रेजोल्यूशन स्क्रीन्स हैं, उसमें हाइट और विड्थ एक लिमिटेड होती है, वो आपने प्रिंट नहीं करना होता। सो वेब के ऊपर अगर आप वो बड़े बड़े इमेजेस लगाएंगे जिनका साइज 2 एमबी से 4 एमबी बल्कि कभी कभी 10 एमबी से भी ऊपर चला जाता है, वो आपकी वेबसाइट के ऊपर बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगा। और वेबसाइट पे हैवी होने का मतलब ये है कि वो यूज़र आपकी वेबसाइट पे रुकेगा नहीं। सो साइज भी फर्क पड़ता है, लेकिन अगर आप किसी इमेज का साइज कम करें तो फिर आपको क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है। सो पॉइंट ये है कि आपने अल्टीमेटली लाइट वेट इमेजेस यूज करने हैं, लेकिन क्वालिटी पे भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना। हमें इतनी क्वालिटी चाहिए कि हम उसको प्रॉपरली दिखा सकें, यूजर एक्सपीरियंस डिस्टर्ब ना हो। और इस इस एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं कि मैं इन तीनों में से अगर साइज सेम है तो क्वालिटी जेपीजी की ज़्यादा है तो मैं जेपीजी इमेज यूज़ करूंगा। लेकिन अगर आप फॉर एग्जांपल कोई और इमेज यूज़ करते हैं, लेट्स सपोज कि आपने कोई ऐसा इमेज यूज़ किया जिसके पीछे ट्रांसपेरेंसी आपको नहीं चाहिए थी, तो जेपीजी में या जी, जिफ या जीआईएफ में वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ पीएनजी फॉर्मेट में आपको ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड मिलता है, जिसकी वजह से आप अक्सर इमेजेस यूज कर लेते हैं। सो पीएनजी को नॉर्मली एक वेब स्टैंडर्ड भी बोला जाता है कि आप अगर वेबसाइट के लिए अगर इमेजेस यूज कर रहे हैं तो आप पीएनजी फॉर्मेट में यूज करें, लेकिन इसकी कोई शर्त नहीं है। सो, अक्सर तो लोग एसवीजी भी अब यूज करते हैं, जिसका मतलब है scalable vector graphics. SVG images असल में वहां यूज होते हैं जहां पर आपको इमेजेस बड़े करने हो। तो ये नॉर्मली डिजाइन जब होते हैं, अगर आपको फॉर एग्जांपल लोगो है, छोटी स्क्रीन पे लोगो छोटा दिखना चाहिए, लेकिन बड़ी स्क्रीन पे लोगो अगर छोटा था, जब वो बड़ा होगा तो वो पिक्सलेट हो जाएगा, यानी कि वो अक्सर उर्दू में जैसे कहते हैं कि फट जाता है इमेज, तो इमेज आपको फटा हुआ नजर आएगा, उसकी रेजोल्यूशन खराब हो जाएगी। सो एसवीजी इमेजेस जितना मर्जी बड़ा कर लें, वो स्केलेबल रहते हैं, वो स्केल होते जाते हैं और वो एक डिफरेंट फॉर्मेट है। इस सारे फॉर्मेट्स अपनी जगह वैलिड हैं, सिर्फ आपने ये देखना है कि आपके लिए कौन सा अच्छा इमेज है या आपकी पर्टिकुलर नीड कौन सी पूरी करता है। सो, इसमें ये कभी भी आपने नहीं सोचना कि मुझे एक पर्टिकुलर फॉर्मेट ही यूज करना है, चाहे साइज जितना मर्जी हो जाए। सो, आपको मैं एग्जांपल दिखा देता हूँ कि जैसे कि ये इमेज जिसमें आपको तीन जूते नजर आ रहे हैं, इसमें आप तीनों में से कौन सा इमेज पसंद करेंगे अगर आप यूजर हैं। सो, आपको सबसे पहला इमेज जो लेफ्ट पे नजर आ रहा है वो सबसे बेहतर लग रहा होगा। अगर उसकी रेजोल्यूशन कम करें तो वो और कम होगी है, और अगर बिल्कुल आप रेजोल्यूशन कम करें तो बिल्कुल कम होती जा रही है। सो, यूजर के लिए एक अच्छा एक्सपीरियंस तो पहला इमेज ही दे सकता है, लेकिन आपने ये देखना है कि उस इमेज का साइज क्या है। आपको मैं बिल्कुल हरगिज नहीं कहूंगा कि आप बीच वाला इमेज ले लें, क्योंकि वो साइज में कम होगा लेकिन क्वालिटी में थोड़ा बेहतर होगा। अगर आपको पहला इमेज बेहतर लगता है आप पहला ही लें, लेकिन कोशिश ये करें कि उसका साइज छोटा रखें या अपने ग्राफिक डिजाइनर से कहकर उसको थोड़ा सा लाइट वेट कर लें ताकि वो बेहतर इमेज लो साइज में चला जाए, क्योंकि साइज एक बहुत बड़ा मैटर है और इस पर काफ़ी चीज़ें डिपेंड कर रही होती हैं। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम साइज में आपकी वेबसाइट के ऊपर इमेजेस से ही होता है, क्योंकि टेक्स्ट तो टेक्स्ट होता है, वो फ़ौरन लोड हो जाता है। जो आपका एक्चुअल जो वेट होता है पेज का, जो आपका साइज होता है, वो नॉर्मली इमेजेस लेते हैं। और अगर आपकी वेबसाइट ई कॉमर्स या ऐसी ऐसी वेबसाइट है जिसमें आपके ऊपर इमेजेस ज़्यादा लगे हुए हैं वेबसाइट के ऊपर, सो आपको काफ़ी इश्यूज हो जाते हैं, क्योंकि अगर आपकी वेबसाइट जल्दी लोड ना हुई तो लोग आपको छोड़ के जाना शुरू हो जाएंगे। तो ये चीज़ें ध्यान में रखनी है कि फॉर्मेट आप जो मर्जी यूज़ करें, मेक श्योर करें कि वो दिखने में इमेज अच्छा है और वो लाइट वेट है। अगर आपको सेम इमेज डिफरेंट फॉर्मेट में मिल रहा है लेकिन साइज आपको एक में छोटा एक में बड़ा मिल रहा है, तो उस फॉर्मेट में आप जाएं जो आपको साइज छोटा और क्वालिटी अच्छी दे रहा है।